नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य पंडित राजगुरु शर्मा, आप सभी का हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल में दिल की गहराइयों से अभिनंदन और स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं मेष, वृषभ और मिथुन इन तीन राशियों का राशि विचार कैसा होता है, इनका जीवन स्तर कैसा रहता है, कैसे स्वभाव और चरित्र के होते हैं। दोस्तों, इससे पहले हम आप लोगों को बता देना चाहते हैं, यदि अभी तक किसी भाई बहन ने हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली नई नई ज्ञानवर्धक ऑडियो वीडियो समय समय पर देखने के लिए मिलती रहे। दोस्तों, आप इस ऑडियो वीडियो में अंत तक बन रहे ताकि आपके समझ में पूरा ऑडियो वीडियो आ जाए। सबसे पहले हम बताने जा रहे हैं मेष राशि का विचार कैसे होता है और इनका चरित्र स्वभाव कैसा होता है। इसका स्वामी मंगल चर संघ है, गर्म स्वभाव, पितृ प्रकृति तथा पूर्व दिशा का स्वामी क्षत्रिय वर्ण है। समान अंगों वाला, चौथे सूर्य, पहले चंद्रमा, पांचवें मंगल, दूसरे बुध, छठे गुरु, तीसरे शुक्र, सातवें शनि, आठवें राहु केतु, आठवीं राशि वृश्चिक चक राशि, मघा नक्षत्र, विष कुंभ योग, बब करण मेष लगन पर रविवार कार्तिक महीना एक या छह तिथियां इसके लिए घातक हैं। मुख पर, बगल में या पैर में काला तिल व घाव का चिन्ह होता है। ऊंचे से गिरने और डूबने का भी एक बार भय होता है। बाल या वृद्ध अवस्था में व्यापार करने से धन प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि, करक धनु और मीन राशि वालों से मित्रता अच्छी रहेगी। मिथुन कन्या राशि वालों से बैर भाव बना रहेगा। दो स्त्री, पहली विवाहित, दूसरी स्त्री गुप्त रहेगी जीवन में। पूर्व दिशा की यात्रा से भला होगा। बुध का दिन सब कार्यों में निषेध रहेगा। तीन छः बारह चौबीस इन वर्षों में खतरा है, इससे बचेगा तो छः यानी कि सड़सठ के करीब आयु होकर दिन में पेट की पीड़ा से मृत्यु हो जाएगी। जब शरीर में कष्ट हो तो मंगल का मंत्र जाप करना चाहिए ग्यारह हजार, दुख आपका दूर होगा, आगे प्रभु मालिक रहेंगे। दूसरी राशि है वृष। आप वृषभ राशि का राशि विचार कैसा होता है? वृष राशि का स्वामी शुक्र स्थिर संग, कोमल स्वभाव, वैश्य वर्ण, वात प्रकृति, दक्षिण दिशा का स्वामी है। यह पुरुष सदा कृपण रहेगा। लगन सूर्य राहु केतु आठवें, सूर्य पांचवें, चंद्रमा नौवें, मंगल छठे, बुध शुक्र दसवें, गुरु ग्यारहवें, शनि है। हस्त नक्षत्र वृष लगन, सुकर्म योग, शकुनीकरण, शनैश्चर दिन अग्नय महीना पाँच, दस, पंद्रह ये तिथियाँ घातक होती हैं। एक, तीन, छः, दस, ग्यारह इन राशियों वालों से मित्रता रहेगी। एक, आठ, ग्यारह, बारह इन राशि वालों से संप्रीति रहेगी। करक सिंह राशि वालों से बैर भाव रहेगा और रजोगुणी गोल चेहरा मीठा वचन होगा। इसके दाहिने पांव या बगल में तिल का चिन्ह होगा। पाँच में कन्या राशि पड़ी है, संतान बहुत कम होगी। छठे तुला छह रोग होगा, नेत्र गला या पेट में दर्द रहेगा, स्त्रियों के वशीभूत रहेगा। आठ में धनु मृत्यु गर्दन या कान के दर्द से होगी। नौ में मकर दक्षिण दिशा की यात्रा से लाभ होगा। दस में कुंभ सतपुरुषों से लाभ कम रहेगा। ग्यारह में मीन है, दस्त की बीमारी हुआ करेगी और बिना मेहनत धन मिलेगा। किसी समय घोड़े से गिरने का भय रहेगा। हमेशा अच्छा भोजन और सुंदर कपड़ा पहनने को मिलेगा। चंद्रमा देखने से सारा महीना अच्छा बीतेगा। इस पुरुष को सोलह, तीस, पचपन इन वर्षों में कष्ट होगा। इससे बचे तो अठहत्तर साल आठ महीने में मरेगा। कष्ट में शुक्र का मंत्र सोलह हजार का जाप कराएँ, इससे वृषभ राशि को लाभ मिलेगा। अब हम बताने जा रहे हैं मिथुन राशि का राशि विचार जीवन कैसा होता है। इसका स्वामी बुध दिशभाव संघ दुर्वरण पितृ प्रगति पश्चिम दिशा का स्वामी है। बारहवें सूर्य, नौवें शुक्र, दसवें चंद्रमा मंगल, दूसरे बुध, तीसरे गुरु, छठे शनि, राहु केतु, स्वामी नक्षत्र परिघ योग, चतुर्दश पद करण कर लगन में सोमवार का दिन, पूस का महीना, दो सात बारह तिथियाँ घातक हैं। पाँच सात दो से मित्रता रहेगी। एक आठ नौ दस ग्यारह बारह राशि वालों से संभाव रहेगा और कर्क राशि वाले पुरुषों से शत्रुता बहुत ज़्यादा रहेगी। और यह मनुष्य वार्तालाप में अति चतुर्मुख पर शीतल का दाग और काला तिल मस्तक में होगा। सदा कुछ धन पास रहेगा परंतु संतान कम होगी। छठे गुरु हैं, बाबा सिर की बीमारी भी हो सकती है। सात में धनु है, स्त्रियों से वार्ता करने में चंचल होगा, किसी पर स्त्री धन प्राप्त होगा। दसवें मीन पड़ेगा, श्रेष्ठ पुरुषों का संग रहेगा, बड़े आदमियों के यहाँ से लाभ नहीं मिलेगा। मित्र सदैव बुराई करेंगे। नया चंद्रमा देखने से सारा मास आनंद से बीतेगा। आठ, अट्ठाईस, अड़तालीस, बावन, चौवन इन दिनों, महीनों में, वर्षों में देह को कष्ट होगा। यह पुरुष बुद्ध का मंत्र 9000 जाप करे तो कष्ट दूर होगा। बुद्ध के दिन दान भी करते रहे तो मिथुन राशि वालों को लाभ होगा। दोस्तों, मैंने मेष वृष और मिथुन राशि का तीन राशियों का राशि विचार बताया है। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजना और आपकी कोई भी समस्या है तो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजना। मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए ज्योतिष आचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी को करता है नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।